ठाणे में कोरोना महामारी में जहां मरीजों के विभिन्न समस्याओं और प्रशासन की लापरवाही को लेकर सत्ताधारी शिवसेना और भाजपा के बीच घमासान मचा हुआ है, तो वहीं अब राकांपा भी अखाड़े में उतर गई है। दरअसल बुधवार को राष्ट्रवादी के शहर अध्यक्ष आनंद परांजपे ने प्रशासन पर पालक मंत्री को अंधेरे में रखने का आरोप लगाया, तो वहीं इस आरोप को लेकर महापौर नरेश म्हस्के राकांपा पर बरस पड़े और उन्होंने कहा कि पालक मंत्री कोरोना के संक्रमण काल से ही रास्ते पर उतरकर काम कर रहे हैं और कोरोना के रोकथाम के लिए प्रशासन के साथ खड़े रहे, साथ ही अस्पतालों में जाकर पीपीई किट पहनकर मरीजों के सुविधाओं के साथ उनका हालचाल पूछ रहे हैं। ऐसे में सिर्फ घर में बैठकर आरोप करने के बजाय बाहर निकलकर देखिए तो अच्छा होगा। बता दें कि पिछले सप्ताह कांग्रेस के प्रदेश सदस्य राजेश जाधव ने भी ठाणे में ठाणे के महत्वपूर्ण प्रश्नों के संदर्भ में कांग्रेस को विश्वास में नहीं लेने का आरोप राकांपा और शिवसेना पर लगाया था। तब से लेकर अब तक सत्ता में आसीन तीनों दलों के बीच ठाणे के स्थानीय नेताओं के बीच आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला जारी है। अब ठाणे के राकांपा अध्यक्ष आनंद परांजपे ने शहर में बढ़ रहे कोरोना के संक्रमण और मरीजों को हो रही परेशानियों का मुद्दा उठाया है और कहा है कि शहर में शवों को बदलने का खेल चल रहा है और इसके लिए पूरी तरह से प्रशासन जिम्मेदार है। साथ ही परांजपे ने प्रशासन द्वारा गलत जानकारी देकर पालक मंत्री को गुमराह करने का भी आरोप लगाया है और निजी अस्पतालों में मरीजों को पहले डिपॉजिट भरने के बाद ही अस्पताल में भर्ती होना पड़ता है, इसका भी आरोप लगाया है। सरकारी अस्पतालों में भी मनमानी कार्यभार शुरू है और इन सभी के लिए प्रशासन जिम्मेदार है और ऐसा लग रहा है कि ठाणे पर प्रशासन का एकाधिकार हो गया है, परंतु इन सभी मसलों पर पालक मंत्री कोई ध्यान नहीं दे रहा है। भाजपा ने राकांपा शहर अध्यक्ष आनंद परांजपे द्वारा सत्ताधारी शिवसेना पर लगाए गए आरोप को लेकर टिप्पणी की है। भाजपा नगर सेवक मनोहर डुबरे ने राकांपा का आभार माना है और कहा है कि राकांपा शहर अध्यक्ष ने कोरोना के संदर्भ में वस्तु स्थिति बयां की है और इसे सत्ताधारी शिवसेना को स्वीकार करना चाहिए। साथ ही डुबरे ने कहा है कि global hub corona care centre अस्पताल क्वारंटीन सेंटर में बरती जा रही लापरवाही, निजी अस्पतालों द्वारा मरीजों के साथ हो रही लूटमार आदि समस्याओं को लेकर सबसे पहले भाजपा की तरफ से राज्य के विरोधी पक्ष नेता देवेंद्र फडणवीस, ठाणे भाजपा अध्यक्ष निरंजन डावखरे के नेतृत्व स्थानीय नगर सेवकों की टीम ने आवाज उठाई है।
अगर आपको हमारी न्यूज़ अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे कि आपको देश और दुनिया की सारी खबर मिलती रहे।